सिराज ने Savi से किया गाड़ी के असली मालिक का खुलासा और यहीं पर आएगा सीरियल गुम है किसी के प्यार में में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी ईशा के साथ हुए उस खतरनाक हादसे के पीछे के असली गुनहगार का पता लगाने के लिए ज़मीन आसमान एक कर देने वाली है तो वहीं पुलिस वालों के ज़रिए सभी को ये बात तो पता चल जाती है कि घर का ही कोई मेंबर है जो साजिश में शामिल हुआ था और मिला हुआ था। जहां रजत उस नंबर की सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए टेलीकॉम ऑफिस जाता है तो वहीं टेलीकॉम ऑफिसर रजत की मदद करता है और कहते हुए नजर आने वाला है कि रजत सर, ये नंबर तो आपने ही दो महीने पहले एक्टिव करवाया था और ये सिग्नेचर भी आपके ही है। जहां रजत पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और अपने दिमाग पर जोर डालता है कि तभी उसे याद आता है कि मेरे सिग्नेचर को एग्जैक्ट वे में कॉपी करना सिर्फ और सिर्फ तारा को ही आता है, तो इसका मतलब वो नंबर तारा ने मेरे नाम से एक्टिव करवाया है, पर अभी तो तारा अपना पुराना नंबर ही यूज़ कर रही है, यानी कि तारा ने वो नंबर जिगर को दिया होगा उसे यूज़ करने के लिए। वेल अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां रजत ये सारी बातें जाके सीधे सीधे सभी को बता देता है, तो वही सभी शॉक्ड हो जाती है और कहते हुए नजर आने वाली है कि अगर वो नंबर जिगर यूज़ कर रहा था तो वो महंगी गाड़ी एसयूवी उसके पास कहाँ से आई, ना तो उसके पास इतने पैसे हैं और ना ही वो कोई जॉब करता है। तो वही रजत कहते हुए नज़र आने वाला है कि मैं जानता हूँ वो कार अर्श गुजराल की है और वो कार अर्श ने कियान को उसके बर्थडे पर गिफ्ट की थी। वेल अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां आशका को ये बात पता चल जाती है कि रजत इस एक्सीडेंट केस के पीछे हाथ धो के पड़ गया है, तो वहीं आशका रजत के पास जाती है और सारा सच बता के उसे अपने बेटे के लिए मदद मांगती है। जहां आशका के खुलासे को सुनकर रजत के पैरों तले ज़मीन ही खिसक जाती है, तो वही शो की कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है, जहां एक तरफ सभी और रजत एक दूसरे के करीब आने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं रजत ने पहले ही सभी से ये प्रॉमिस किया हुआ होता है कि वो किसी भी कीमत पर गुनहगार को सज़ा दिलवा के ही रहेगा। लेकिन जब रजत को ये बात पता चलती है कि जिगर ने कियान की गाड़ी का इस्तेमाल करके उस साजिश को अंजाम दिया था, तो उसे तगड़ा झटका लगता है। जहां आज का कियान के नाम पर रजत को मैनिपुलेट करेगी और उसे ये बड़ा वादा मांगेगी कि वो ये केस वापस ले ले। तो वहीं दोस्तों, क्या बेटे के प्यार में मजबूर होकर रजत कर लेगा केस को क्लोज, या रजत सभी और कियान में से किसे चुनेगा, ये जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।